ग्रैंटपा ही उन्हें उन एलियन चिप्स के बारे में बता सकती थे बेन और उसके दोस्तों का पीछा करते हुए एलियना भी ग्रैंटपा के लैब तक पहुँच गई थी लैब में आकर बेन देखता है कि ग्रैंटपा वहाँ पर नहीं थे जिसके बाद बेन खोदी अपने दोस्तों के साथ मिलकर उस एलियन चिप्स के बारे में जानने की कोसिस करने लगता है और उनके रिसर्च में उन्हें पता चलता है कि एलियन चिप्स काफी ज़्यादा पावरफुल हैं लेकिन ग्वेन के मैजिकल पावर का इस्तेमाल करने के बाद भी वो उन चिप्स के उर्जस रोत के बारे में नहीं जान पाते अगले ही पल ग्रैंटपा वहाँ पर आ जाते हैं जो बेन और उसके साथियों को लैब में देखकर हैरान थे और जानना चाते थे कि आखिर बेन किस बात को लेकर इतना ज़्यादा परिशान है अब अगले ही पल लैब के कम्प्यूटर्स के डिस्पले में डेंजर का वार्निंग आने लगता है क्योंकि किसी ने लैब के सेक्यूरिटी को तोड़ा था ग्रेंटपा को जब पता चलता है कि लैब के सेक्यूरिटी को तोड़ कर अंदर आने वाली और डाटा चुराने वाली कोई और नहीं बल्कि एलीना है तो वो बहुत गुस्सा होते हैं क्योंकि एलीना उनके स्टूडेंट विक्टर की बेटी थी और विक्टर एक गद्दार था इसलिए ग्रेंटपा बेन को जल्द से जल्द एलीना को वहाँ से बाहर भीज़ दे है